नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel social Sewa. देखिए दोस्तों, हम बात करेंगे मुख्यमंत्री राहत कोष योजना के बारे में। हरियाणा सरकार के द्वारा चलाई हुई ये योजना है। इसमें किसी प्रकार की कोई ऐसी कंडीशन नहीं है कि आपका राशन कार्ड बीपीएल हो, आपका नाम बीपीएल कैटेगरी में दर्ज हो, ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं है दोस्तों। इस स्कीम का लाभ हरियाणा का कोई भी व्यक्ति उठा सकता है। इसमें आपको ज्यादा से ज्यादा एक लाख रुपए की राशि दी जाती है। ये राशि सीधे आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। तो दोस्तों, हम बात करेंगे मुख्यमंत्री राहत कोष योजना के बारे में, कौन-कौन व्यक्ति इस स्कीम्स का लाभ ले सकते हैं और कैसे लाभ मिलेगा, कैसे फॉर्म अप्लाई होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, जो मुख्यमंत्री राहत कोष योजना है उसमें क्या है कि ये हरियाणा सरकार के द्वारा चलाई हुई एक ऐसी योजना है जिसमें किसी परिवार की मदद करना है। किसी भी व्यक्ति को ऐसी कोई बीमारी है, कोई भी ऐसी बीमारी है, उसमें कम से कम उस लिस्ट के अंदर जो मुख्यमंत्री राहत कोष योजना का नोटिफिकेशन है, उस, उस नोटिफिकेशन के करीब तीस बीमारी के आसपास लिस्ट में दिया हुआ है। उस बीमारी के अंदर कोई व्यक्ति आता है तो उसके परिवार को या उस व्यक्ति को एक लाख रुपए दिए जाते हैं। देखिए, ज्यादा से ज्यादा एक लाख रुपए मिलेंगे, उसमें किसी भी राशि का पच्चीस परसेंट आपको मिलेगा। देखिए, अगर कोई व्यक्ति बीमार है, जैसे कि कोई हार्ट का किसी ने ऑपरेशन करवाया है, किडनी का जिसकी खराब है, कोई किसी को ऐसी कोई गंभीर बीमारी है कि वो जिस उसने या तो उसका इलाज करवा लिया या वो इसका इलाज करवा रहा है, तो उस व्यक्ति को मुख्यमंत्री राहत कोष योजना के तहत राशि दी जाती है। वो राशि दोस्तों कैसे मिलेगी मैं आपको बता देता हूं। देखिए, अगर वो व्यक्ति इलाज करवा रहा है तो उस हॉस्पिटल्स के बिल लगेंगे जिस जहां पर वो अपना इलाज करवा रहा है या अपना इलाज करवा लिया और कितना रुपया रुपये उसका खर्चा आया था, उस हॉस्पिटल्स के बिल अगर उस व्यक्ति के पास हैं तो वो इसका बेनिफिट ले सकता है। कैसे मिलेगा? हॉस्पिटल्स का बिल अगर आपके पास चार लाख रुपए का है तो आपको एक लाख रुपए मिलेंगे, तीन लाख रुपए का है तो उसका पच्चीस परसेंट मिलेगा और दो लाख रुपए का है तो उसका पच्चीस परसेंट मिलेगा। कहने का मतलब दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा आपको एक लाख रुपए मिलेंगे और किसी भी राशि का पच्चीस परसेंट रुपए आपको दिया जाएगा। वो व्यक्ति इस स्कीम्स का लाभ ले सकते हैं जो किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं, किसी भी प्रकार की अगर उनको कोई बीमारी है, अगर उन्होंने अपना इलाज करवाया था या इलाज करवा रहे हैं और उनके पास उस हॉस्पिटल्स के बिल हैं, तो वो मुख्यमंत्री राहत कोष योजना का फॉर्म सरल हरियाणा पोर्टल पर मात्र दस रुपये फीस के अंदर या अंत्योदय जिला अंत्योदय केंद्र में मात्र दस रुपये फीस के अंदर, सीएससी सेंटर पर दस रुपये फीस के अंदर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, आपको फॉर्म अप्लाई करवाने के बाद में कहीं पर भी किसी भी प्रकार की कोई फाइल जमा करवाने की जरूरत नहीं है। इस फॉर्म को आप खुद भी सरल पोर्टल पर अपने घर पर अप्लाई कर सकते हैं।
इसमें आपको ध्यान रखना है, जो अप्लीकेंट होगा, जो बीमार आदमी है, जो अपना इलाज जिसने करवाया था, उस व्यक्ति का आधार कार्ड, उसकी बैंक की पासबुक, उसका राशन कार्ड, उसका वोटर कार्ड, ये चार डॉक्यूमेंट्स और इसके अलावा जितने भी उसके पास उस बीमारी का टाइम उसने इलाज करवाया था उसके बिल हैं, वो सभी बिल इसमें लगाने हैं। एक भी बिल दोस्तों आपने नहीं छोड़ना है और इसको आपने सरल हरियाणा पोर्टल पर आपने अप्लाई करवा देना है। है कहीं पर किसी प्रकार की कोई फाइल जमा नहीं करवानी है। सरकार आपके बिल को ऑनलाइन ही चेक करती है, उस हॉस्पिटल से वेरीफाई करती है जहां पर आपने अपना इलाज करवाया था और देखती है कि उस लिस्ट के अंदर आपका नाम है या नहीं, अगर सॉरी उस लिस्ट के अंदर उस बीमारी को इंक्लूड किया गया है या नहीं। दोस्तों आपने सिर्फ फॉर्म अप्लाई करना है और उस लिस्ट में उस बीमारी का नाम आता है, जैसे हार्ट अटैक, किडनी, गुर्दा, कोई भी बीमारी ले लीजिए, अगर कोई ऐसी गंभीर बीमारी है, कैंसर वगैरह, तो मुख्यमंत्री राहत कोष योजना के तहत उस बिल का 25% और ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख रुपए सीधा वेरिफिकेशन करते ही दो या ढाई महीने के अंदर आपके अकाउंट में डाल दिए जाते हैं। देखिए, मुख्यमंत्री राहत कोष योजना में कोई भी व्यक्ति स्कीम्स का लाभ उठा सकता है। किसी भी प्रकार का बीपीएल राशन कार्ड, गरीबी रेखा में नाम होना, ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। किसी भी डिस्ट्रिक्ट में आता हो, कहीं पर भी उसने अपना इलाज करवाया हो, किसी भी जाति से आता हो, किसी भी धर्म से आता हो, या उसने अपना इलाज करवा लिया या अपना इलाज करवा रहा है, उसके पास बिल होना ज़रूरी है। अगर उसके पास बिल है तो अब मुख्यमंत्री राहत कोष योजना का फॉर्म सरल हरियाणा पोर्टल पर Cm Relief fund के नाम से आपको मिलेगा, अप्लाई कर देना है दोस्तों। और सरल हरियाणा जो पोर्टल है उसी पर इसको आपने ट्रैक करता रह करते रहना है कि आपका फॉर्म कितने परसेंट पूरा हुआ। जैसे ही फॉर्म सौ परसेंट पूरा होता है उसी दिन आपके अकाउंट में जो भी राशि बनती है वो मुख्यमंत्री राहत कोष योजना के तहत आपके अकाउंट में डाल दी जाती है। तो दोस्तों, अगर आप समाज की सेवा करना चाहते हैं, समाज में ऐसा कोई व्यक्ति है जो गरीबी रेखा मतलब कि जिसकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर है, वो अपना किसी भी प्रकार की अपनी बीमारी का इलाज करवा रहा है, तो आप उसकी मदद कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सुकून मिलेगा कि अगर आप किसी व्यक्ति की मदद करते हैं तो, और आपको एक समाज सेवा करने का मौका मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ वो वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। थैंक यू दोस्तों।